तो सबसे पहला नंबर क्वेश्चन को हम यहाँ पे लिखते हैं और यहाँ पे क्या कह रहा है, सोलह बटे पच्चीस का वर्गमूल निकालना है। तो आप यहाँ पे हम देखे थे कि वर्गमूल जो अभी तक हम निकाले हैं गुणनखंड विधि का केवल वर्गमूल निकाले हैं। तो सोलह का जब हम गुणनखंड करेंगे तो कितना आएगा, यहाँ पर हम गुणनखंड कर कर देख लेते हैं, ठीक है। सोलह का गुणनखंड करेंगे तो दो से आठ दूनी सोलह, दो से फिर लगाएंगे तो चार हो जाएगा, फिर दो से लगाएंगे तो दो हो जाएगा, फिर दो से लगाएंगे तो कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। और इस प्रकार दो दो के बदले में केवल एक दो वर्गमूल निकालने के लिए हम लिखेंगे। वर्गमूल जब मेरा निकलेगा तो दो को दो के बदले में केवल एक दो मेरा वर्गमूल के लिए निकलेगा। और यहाँ पर भी दो दो सेम अंक मिल रहा है तो केवल एक दो निकलेगा और यहाँ दो दूना चार हो जाएगा। इस प्रकार सोलह का वर्गमूल कितना निकला, चार निकला। और ऐसे भी आपको पता होगा, हम पिछल के चैप्टर में हम बताए थे। एक बात और याद रखिएगा कि यदि चार का वर्ग सोलह है, चार का वर्ग कितना है सोलह, तो सोलह का वर्गमूल भी चार ही होगा। अगर पाँच का वर्ग, पाँच का वर्ग पच्चीस है तो पच्चीस का वर्गमूल भी कितना होगा, पाँच होगा, ठीक है। यानी कि जितना का वर्ग जित, जित, जैसे अगर दस का वर्गमूल, दस का वर्ग एक सौ है तो एक सौ का वर्गमूल भी दस होगा, यानी कि वर्गे का वर्गमूल निकलता है, वर्गमूले से वर्ग निकलता है, ठीक है। अब कितना आ गया, यानी कि सोलह का वर्गमूल कितना आ गया, चार। और इस प्रकार आप देखे होइएगा कि पाँच में जब दो बार पाँच से गुना होगा तो कितना आएगा, पच्चीस, और पच्चीस का वर्गमूल कितना आ जाएगा, पाँच। तो इस प्रकार इसका आंसर हो गया चार बटे पाँच, ठीक है। सोलह बटे पच्चीस का वर्गमूल कौन सा होगा, यानी कि चार बटे पाँच, ठीक है। इसको जो लिखें एक्स्ट्रा, इसको हम मिटा देते हैं, ठीक है। अब दूसरे के क्वेश्चन की ओर चलेंगे। दूसरे के क्वेश्चन में क्या।